हेलो स्टूडेंट, आज का हमारा टॉपिक है सबसेट। लास्ट वीडियो में हमने किया था सेट, सेट की डेफिनेशन और उसकी कुछ टाइप्स की थी। तो आज हम करेंगे सबसेट। सबसेट क्या होते हैं? सबसेट हमारे पास जैसे एक सेट है R, R is the set to be subset of a set K if every elements of R, कि जो हमारे आर के सभी एलिमेंट्स है is also an elements of K, भी के के भी क्या हो, सारे के सारे एलिमेंट्स हो। कि जैसे हमारे पास कोई आर सेट है उसके सारे के सारे एलिमेंट किसके अंदर हो, के के अंदर, तब जो हमारा जो आर है वो के का क्या होगा, सब सेट होगा। तो इसकी नोटेशन है कि जो आर है वो कंटेन के, भी के के अंदर कंटेन होगा, या R is a subset of K, या आर कंटेन इन के। ऐसे भी लिख सकते हैं कि जो आर है, जो आर है कंटेन के, जो अपोजिट सिंबल है इसका मतलब है कि जो के है आर को कंटेन करता है, आर कंटेन इन के है, इसका मतलब जो आर कंटेन के, जो के है उसको आर को कंटेन करता है, भी के कंटेन आर, या आर इज ए, या K is a superset of R, भी जो के है आर का सुपर सेट है। उसके बाद है पावर सेट। पावर सेट क्या होता है? The set of all subset of a given set, कि हमारे पास कोई सेट है गिवन, उसके जो सभी के सभी सबसेटों का जो सेट होगा, सबसेटों का जो सेट होगा उसको हम क्या बोलेंगे, पावर सेट बोलेंगे। जैसे हमारे पास the collection of all subset of a set K is called a power set या डिनोटेड बाय पी के, तो P K every elements is a set. जो के है, के में एलिमेंट्स हमारे पास है वन और टू है, दो एलिमेंट्स हैं, तो पी के क्या बनेगा, एक तो हमारे पास क्या होता है, एम्प्टी खाली होता है, सभी के लिए होता है एक तो। उसके बाद जो वन सिंगल सिंगल बना लेंगे, वन टू और वन और टू, ठीक है, ये हमारे सेट आ गए पावर सेट, सबसेट।
उसके बाद है universal set. Universal set, universal set क्या होते हैं हमारे? Universal set, universal set is the set which contain all elements या ऑब्जेक्ट इंक्लूडिंग इटसेल्फ। कि जो यूनिवर्सल सेट होते हैं वो विच कंटेन ऑल ऑब्जेक्ट, कि सारे के सारे जो ऑब्जेक्ट्स है वो क्या करता है, कंटेन करता है, इंक्लूडिंग इटसेल्फ, और वो खुद भी उसके अंदर होगा। For example the set of real number, the set of real number would be the universal set, universal set of all other set of number, negative root को छोड़ के, कि जो सभी के सभी सेट होते हैं हमारे वो क्या होते हैं, यूनिवर्सल सेट के सबसेट होते हैं। जैसे ए यू सबसे बड़ा सेट होता है, उसके बाद सबसेट होते हैं। उसके बाद है हमारे पास सबसेट ऑफ आर, जो आर के कुछ सबसेट हो सकते हैं, जैसे the set of natural number, भी जो हम नेचुरल नंबर है उनका जो सेट होता है वो क्या होता है, एक चार्ट होता है। तो set of natural number, natural number आपको पता ही है, नेचुरल नंबर क्या होते हैं, जो वन से स्टार्ट होते हैं, one two three four dot dot. Second the set of integer, integer को हम किससे डिनोट करते हैं, जेड से। तो सेट ऑफ इंटीजर, इंटीजर में क्या होते हैं हमारे, प्लस के भी होते हैं और प्लस के भी होते हैं और माइनस के भी होते हैं। उसके बाद set of rational number, rational number को हम किससे डिनोट करते हैं, क्यू से। रैशनल नंबर क्या होता है, जो पी बाय क्यू की फॉर्म में हो, पी बाय क्यू की फॉर्म में हो। जो क्यू है वो क्या होना चाहिए, जीरो से बड़ा या इक्वल नहीं होना चाहिए, जीरो के इक्वल ना हो, बड़ा हो सकता है, छोटा हो सकता है, कोई चक्कर नहीं। उसके बाद इंटरवल ऑफ सबसेट, जो सबसेट है उसके इंटरवल ऑफ आर, जो आर सेट है उसके सबसेट का इंटरवल। तो फर्स्ट है open interval, open interval, open interval क्या होता है, the interval denoted by A B and A B R, तो आर रियल नंबर्स, तो इज एन ओपन इंटरवल या means including all the elements between A to six but excluding A and B.
तो जो हमारे पास ओपन इंटरवल है ये है, इसके लिए कौन सा ब्रैकेट आता है? सर्कुलर ब्रैकेट। जो इसके अंदर एलिमेंट्स लिखे जाएंगे वो क्या लिखे जाएंगे? कोमा लगा के लिखे जाएंगे। उसके बाद है क्लोज इंटरवल। क्लोज इंटरवल क्या होता है? The interval denoted by as. जो हमारा ओपन इंटरवल है, ओपन इंटरवल में क्या था? सर्कुलर ब्रैकेट यूज होता था। जो इसके अंदर है क्लोज इंटरवल के, उसके लिए क्या होगा? स्क्वायर ब्रैकेट। तो हमारे जो दो ब्रैकेट है ये ओपन के लिए है, ये क्लोज के लिए है। Real number is an open interval mean including all the elements between A to B but including A and B. उसके बाद टाइप्स ऑफ इंटरवल। इंटरवल की कुछ टाइप है, जैसे फर्स्ट है ए कोमा बी, किसका ब्रैकेट है ये? करली ब्रैकेट का, तो इन्हें लेना चाहिए था। जो करली ब्रैकेट है, सॉरी सर्कुलर ब्रैकेट है, जो ये करली ब्रैकेट तो ये हुआ, तो ये सर्कुलर ब्रैकेट है। सर्कुलर ब्रैकेट में क्या होता है, जो ए है और जो बी है वो आपने कट करने हैं, इनके बीच के उठाना है टॉपिक। उसके बाद जो हमारे पास ए, जो ए क्लोज्ड बी, ए भी क्लोज है और बी भी क्लोज है, तब हमारे पास ये कौन सा ब्रैकेट आता है? स्क्वायर ब्रैकेट आता है। तो जो ए आएगा वो less than equal to X आएगा, या जो एक्स है वो less than equal to B आएगी। तो ये था हमारे पास स्क्वायर ब्रैकेट। उसके बाद थर्ड है ए तो है हमारे पास जो स्क्वायर ब्रैकेट है, और दूसरा है जो बी वो आया हमारे पास सर्कुलर ब्रैकेट आया है, जो कि जो ए तो श्योर है हमारे पास, जो बी है वो अभी तक श्योर नहीं है। उसके बाद थर्ड पॉइंट है, थर्ड पॉइंट में क्या दिया हुआ है? A B, A closed B, simple bracket किसके इक्वल करेंगे? फोर्टी ए बी के इक्वल।
जो हमारे पास है ए क्लोज इंटरवल और जो बी है वो स्मॉल या ओपन इंटरवल, तब हमारे पास क्या होगा, ए एलिमेंट्स लेंगे हम, ए एलिमेंट्स लेंगे, जो बी है उससे लेस देन लेंगे। तो उसके बाद हमारे पास है सर्कुलर ब्रैकेट। अगर हमारे पास सर्कुलर ब्रैकेट है तो सर्कुलर ब्रैकेट आ चुका है, ये हमारे पास होगा सर्कुलर मतलब ओपन और क्लोज्ड, ये मिस है यहाँ पे बी क्लोज्ड और ए, तो जो ए होगा वो लेस देन एक्स, जो बी होगा वो less than equal to B. तो ये हमारे पास है टाइप ऑफ इंटरवल्स। तो ये हमारे पास टाइप ऑफ इंटरवल। तो आपने इसका बेसिक रिवाइज करना है और लर्न करना है अच्छे से, फेयर कॉपी में करना है। Thanks.